Hello and welcome students, welcome back. Class plus one की नीट कोर्स के लिए सेकंड चैप्टर। पहले हमने डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन कर लिया था और उसका कंप्लीट सभी के सभी एमसीक्यूज़ की हमने वीडियो डाल दी है। वो वीडियो यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है, लेकिन वो पेड वर्जन के अंदर है। उसमें हमने सभी के सभी एमसीक्यूज़ को डिस्कस किया हुआ है विद आंसर की। और आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो ह्यूमन फिजियोलॉजी का सेकंड चैप्टर है, breathing and exchange of the gases. इस वीडियो के अंदर जो हम करने वाले हैं वो करने वाले हैं कि what's the difference between breathing and respiration, types of breathing, types of respiration, what's the different type of mode of breathing in various animals of the earth. उसमें कुछ एग्जाम्पल आपको वही मिलेंगे जो आपके एनिमल किंगडम में आते हैं, क्योंकि वो जो बायोलॉजी के अंदर ऑलमोस्ट क्वेश्चन वही पूछे जाते हैं जो रिपीट हो रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ एनिमल किंगडम में भी उनके मोड ऑफ रेस्पिरेशन बताया जाता है और यहाँ पे भी उनको हम डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद में हम pathway of breathing in human being पढ़ेंगे। ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर हम पाथवे पढ़ने के बाद में हम नेजल चैम्बर पढ़ेंगे और उसके बाद में पूरा का पूरा कंप्लीट रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ने वाले हैं। क्लियर? तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बेटा। और स्टार्टिंग जो है breathing and exchange of the gases की कि स्टार्टिंग में हम पहले ही डिस्कस कर लेते हैं कि what is the difference between breathing and respiration. पहले मैं आपको मेरे वर्ड के हिसाब से बताती हूँ, फिर इसको बायोलॉजी लैंग्वेज के ऊपर लेके जाएंगे। breathing का मतलब क्या है? सिंपल ऑक्सीजन को अंदर लेना, या मैं कहूँ ऑक्सीजन न कह के, क्योंकि आप बिल्कुल फर्स्ट अभी नीट में आए हो तो मैं ये कहूंगी कि it is simple intake of the gases, क्योंकि सिर्फ ऑक्सीजन तो ले ही नहीं रहे। अब नेचर के अंदर जो ऑक्सीजन है वो तो इक्कीस की जगह बीस परसेंट ही रह गई अब, है ना। तो इसके अलावा और भी गैसेज है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है। तो इसका मतलब जो हम इनहेल कर रहे हैं वो है मिक्सचर ऑफ the gases, और उस मिक्सचर ऑफ the gases जो हमने इनहेल किया है और उसके बाद में अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ना सिंपल breathing कहलाता है। मतलब it is simple intake of the gases and release of the carbon dioxide. Okay, तो breathing क्या है? Breathing is simple exchange of the gases from outer environment से ऑक्सीजन को इनहेल करना एंड उसके बाद में एक्सपायर कर देना कार्बन डाइऑक्साइड को। क्लियर? अब breathing को मैंने यहाँ पे डिवाइड कर दिया है दो पार्ट में। अब breathing की आप डेफिनेशन लिख लेना खुद पे। It is simple intake of the oxygen and release of the carbon dioxide is known as breathing. Clear? लिख लिया बेटा? चलिए अब उसके बाद में आप लिखिए कि types of breathing कितने होते हैं। टाइप्स ऑफ breathing आपको यहाँ दिख रहे हैं, there are the two types of breathing. पहला है इंस्पायरेशन एंड दूसरा है एक्सपायरेशन। आप ये स्टेप्स भी कह सकते हो breathing के कि breathing के अंदर दो स्टेप्स होते हैं। इंस्पायरेशन का मतलब simple intake of the oxygen और एक्सपायरेशन का मतलब होता है expelling of the carbon dioxide. Note किया? चलिए अब आगे चलते हैं हम यहाँ पे कि <clears throat> ये जो breathing बताया गया है, इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन। अब मुझे ये बताइए, सोचिए कि why we inhale oxygen, हम ऑक्सीजन को क्यों लेते हैं, सोचिए। अब कोई सोच रहा होगा कि हमारे लाइफ को चलाने के लिए, कोई सोच रहा होगा जिंदा रहने के लिए, कोई सोच रहा होगा कि हमारे लंग्स के लिए जरूरी है ऑक्सीजन। बट रीजन ढूंढिए कि ऑक्सीजन हमारी बॉडी को क्यों चाहिए। सोचिए थोड़ा सा। सोचा तो जिनका राइट है, जिनका रॉन्ग है, जो क्या सोच रहे हैं, उन सभी की सोच को मैं एक बायोलॉजी पॉइंट पे लेके आती हूँ। Why we need oxygen, हम ऑक्सीजन की नीड किस लिए रखते हैं? हम ऑक्सीजन की नीड हमारी बॉडी के अंदर लिए हुए फूड को बर्न करने के लिए लेते हैं। We require the oxygen for burning और कंबशन ऑफ the food या ग्लूकोज इन our cell. हमारी सेल ने जो डाइजेस्टिव सिस्टम में जो हमने फूड को एब्जॉर्ब करवाया था, जिस ग्लूकोज को हमने खाया, उसको डाइजेस्ट करवाया, डाइजेस्ट करने के बाद में एलिमेंट्री इंटेस्टाइन के थ्रू उसको एब्जॉर्ब करवाया, लीवर के पास पहुंचा के बॉडी की हर सेल के पास पहुंचाया था उस ग्लूकोज को। अब वो सेल क्या करेगी ग्लूकोज का? हमने एसिमिलेशन प्रोसेस में बताया था भी ग्लूकोज को एनर्जी चाहिए, तब क्या, जब सेल को एनर्जी चाहिए तो क्या करेगी, उस ग्लूकोज को कंबस्ट करती है। उस ग्लूकोज को बर्न करने के लिए, उससे एनर्जी निकालने के लिए ही ऑक्सीजन चाहिए होती है हमारी सेल को। And this process is the part of respiration. Breathing में सिंपल ऑक्सीजन लेना, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ देना, वो ऑक्सीजन ली हुई ब्लड के थ्रू उसी सेल के पास जाती है जिसके पास ग्लूकोज था ऑलरेडी, और उसके अंदर जाकर के उस ग्लूकोज के साथ ये ऑक्सीजन अटैच होकर के उसको बर्न कर देती है। और जब कोई चीज जलती है तो उससे हीट निकलती है, उससे एनर्जी निकलती है, और वो एनर्जी अब मैं जैसे बोलने में यूज कर रही हूँ, आप पढ़ने में यूज कर रहे हैं, आप लिखने में यूज कर रहे हैं। क्लियर? ठीक है। तो अब आपको थोड़ा सा डिफरेंस शायद क्लियर है कि what's the difference between breathing and what's the difference between respiration. Breathing is a simple intake and release of the carbon dioxide, and respiration is the burning of glucose in cell in the presence of oxygen, and this is known as aerobic respiration, in which we require the presence of oxygen for the liberation of energy in the form of A T P. Clear? Okay. तो अब उसके बाद में हम नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं कि what is respiration. और जो रेस्पिरेशन आपको यहाँ दिख रहा है, मैंने इसको आगे दो टाइप में दिया है। It is aerobic respiration which take place in the presence of oxygen, और दूसरा लिखा गया यहाँ पे anaerobic which doesn't require the presence of oxygen. Oxygen को बिना यूज किए हुए ग्लूकोज को बर्न कर दिया जाता है। क्लियर?
ओके, अब रेस्पिरेशन में एरोबिक रेस्पिरेशन के आगे दो स्टेप्स लिखे हैं, दो टाइप्स लिखे हैं। पहला है इसमें एक्सटर्नल रेस्पिरेशन एंड सेकंड है इसमें इंटरनल रेस्पिरेशन। क्लियर? तो एक्सटर्नल रेस्पिरेशन क्या है, नोट कीजिएगा इसको अपनी कॉपी में। एक्सटर्नल रेस्पिरेशन में सिंपल ऑक्सीजन सेल के पास गई और सेल ने ऑक्सीजन को लेकर के उसके बदले में कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज कर दिया। नोट किया? एक्सटर्नल रेस्पिरेशन का मतलब it is simple intake of oxygen and release of the carbon dioxide in blood. Clear भाई? इंटरनल रेस्पिरेशन क्या है? वो ऑक्सीजन सेल के पास गई, उस सेल ने अब ऑक्सीडेशन ऑफ the food किया, फूड को जला लिया है सेल के अंदर, और release of the carbon dioxide. इसका मतलब इंटरनल रेस्पिरेशन के अंदर तीन स्टेप आप पढ़ सकते हो। It is the uptake of the oxygen by cell and cell के अंदर फिर क्या हुआ, ऑक्सीडेशन ऑफ the food, और जब फूड जलता है तो वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है and release of the carbon dioxide to the outside environment. Clear भाई? तो ये है internal aerobic respiration. Clear? Okay, उसके बाद में नेक्स्ट पढ़ते हैं हम एनारोबिक रेस्पिरेशन एंड पॉइंट। जैसे we are the microbiologist, sorry I am the microbiologist and I have done my M S C through the microbiology and P H D also. तो हम लोग इस एनारोबिक रेस्पिरेशन को नाम दे देते हैं फर्मेंटेशन। फर्मेंट का मतलब होता है टू बॉयल एनीथिंग। उसमें अपीयरेंस होती है कि कोई चीज उबल रही है। लाइक like जब आपने दूध को कर्ड में कन्वर्ट किया होगा तो जब आप सुबह देखते हो there is bubbling of the air, उस उस दही के अंदर से आपको छोटे छोटे बबल्स दिखते हैं and these bubbles like in the bread also bubbles दिखते हैं। वो ब्रेड जो अंदर से स्पंजी होती है, it is due to release of the carbon dioxide, और जिस प्रोसेस में से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है तो वो बबलिंग होती है वहां पे, और उस चीज को दिखता है ऐसे कि ये उबली हुई होगी, तो इसके बोलते हैं टू फर्मेंट या एनारोबिक रेस्पिरेशन को फर्मेंटेशन नाम दिया जाता है। क्लियर? अब एनारोबिक रेस्पिरेशन के आगे टाइप्स हैं। पहला है alcoholic fermentation, फिर है लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन और फिर है सेलुलोज फर्मेंटेशन। पहला हम पढ़ते हैं यहाँ पे alcoholic fermentation क्या है। इसका मतलब it is the conversion of glucose into the alcohol in absence of oxygen, क्योंकि क्या है, एनारोबिक रेस्पिरेशन है। क्लियर? तो alcoholic respiration में क्या रिलीज हो रहा है, अल्कोहल। और जनरली ड्यूरिंग the जितने भी बेकरी प्रोडक्ट्स, जितने भी यीस्ट से बनने वाले प्रोडक्ट्स हैं उनके अंदर अल्कोहल बनता है एंड the alcohol जो बन रहा है वो ग्लूकोज यूज करता है किसी भी सोर्स का। अब उसमें माल्ट भी हो सकता है, उसमें simple any type of the grain starch resource हो सकता है, जिसमें जो वो यीस्ट है वो यीस्ट क्या करती है, उस स्टार्च को कन्वर्ट कर देती है ऑर्गेनिक एसिड्स के अंदर और अल्कोहल के अंदर। तो वहां पे बहुत सारे डिजायरेबल ऑर्गेनिक एसिड्स भी बनते हैं और साथ में अल्कोहल भी बनता है और एनर्जी भी लिबरेट होती है। इस एनर्जी पॉइंट को हम फिर डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद में आता है लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन। तो alcoholic fermentation का एग्जांपल यीस्ट किया है। लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन के अंदर लैक्टिक एसिड बनता है फ्रॉम the glucose, और लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन अगर alcoholic fermentation का फॉर्मूला लिखे तो इसमें क्या आ जाएगा, ग्लूकोज मतलब C six H twelve O six किसमें कन्वर्ट हो जाता है, यहाँ पे टू मॉलिक्यूल ऑफ अल्कोहल निकल जाएंगे, C two H five O H। तो यहाँ पे दो मॉलिक्यूल अल्कोहल के निकल जाएंगे और टू ही मॉलिक्यूल यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड के निकलेंगे और यहाँ पे कुछ एनर्जी निकलेगी। क्लियर? ऐसे ही लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन में क्या होगा, जो ग्लूकोज है उस ग्लूकोज से two molecule of lactic acid liberate होंगे and the formula of lactic acid is C H three C H O H C O O H. Clear भाई? और इसके साथ साथ इसमें एनर्जी लिबरेट होती है। ठीक है, एनर्जी का कंसेप्ट हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। होता कहाँ है लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन? जो लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन है वो हमारी मसल्स के अंदर होता है। अब मैं बोल रही हूँ, दिमाग आपका पढ़ रहा है, आपका हाथ काम कर रहा है, मेरा हाथ काम कर रहा है, तो इस टाइम हमारी मसल्स के अंदर जो रिजर्व्ड ग्लाइकोजन है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो रहा है और उस ग्लूकोज को अब उस मसल, वो मसल ऑक्सीजन नहीं ले रही और उस ग्लूकोज को मसल किस में कन्वर्ट कर रही है, लैक्टिक एसिड में। और हमारे मसल्स के अंदर धीरे धीरे लैक्टिक एसिड एक्यूमुलेट होता जा रहा है और इसी लैक्टिक एसिड के एक्यूमुलेशन से मस्कुलर क्रैम्प भी हो जाते हैं, हमें बहुत ज़्यादा थकान होनी स्टार्ट हो जाती है। जब हम रेस्ट करते हैं तो दोबारा ये लैक्टिक एसिड कोरी साइकिल के थ्रू लीवर में जाके और किस में कन्वर्ट हो जाता है, अगेन कार्बन डाइऑक्साइड, ग्लूकोज वगैरह के अंदर। क्लियर?
ओके, तो लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन का एग्जाम्पल है मसल्स, और दूसरा एग्जाम्पल इसका होता है आर बी सी ऑल्सो, क्योंकि you know R B C don't have mitochondria, तो उसके अंदर भी एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है और उसमें भी लैक्टिक एसिड बनता है। क्लियर। और तीसरा टाइप का जो एनारोबिक रेस्पिरेशन है वो है cellulosic fermentation, जिसमें सेलुलोज को डिग्रेड किया जाता है। अब ये जो सेलुलोज है, ये सेलुलोज कैसे होता है? इस जो रुमिनेंट्स हैं, जो च्यूइंग करते हैं, जो रुमिनेंट एनिमल्स हैं, उसके र्यूमेन एंड रेटिकुलम के अंदर फर्मेंटेशन होती है। जो कैटल्स हैं, बफेलोज हैं, उनके चार पेट होते हैं, मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम में बताया था। उनके र्यूमेन एंड रेटिकुलम पार्ट के अंदर क्या होता है, र्यूमेन में ज्यादा तो रेटिकुलम में कम होता है। र्यूमेन के अंदर बहुत ज्यादा, क्योंकि वो ज्यादा ऐसी डाइट खाते हैं जिसमें सेलुलोज ज्यादा होता है, फाइबर ज्यादा होते हैं। हम तो डाइजेस्ट नहीं करते सेलुलोज को, तो हमारा वेस्ट में निकल जाता है, लेकिन अगर कैटल्स में भी ऐसा होने लग गया तो उनको तो कुछ मिलेगा ही नहीं, क्योंकि तो वो तो सेलुलोज रिच डाइट खा रहे हैं। तो उस केस में क्या होता है कि उनके र्यूमेन रेटिकुलम पार्ट के अंदर सेलुलोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया होते हैं जो उस सेलुलोज को डिग्रेड कर देते हैं और उनके डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो ये सेलुलोज फर्मेंटेशन किसमें एग्जांपल है? It is the example of the ruminants and cattles. Clear. अब मैं थोड़ा सा एनर्जी का कंसेप्ट बताती हूँ यहाँ पे कि अब देखिए एनर्जी एनारोबिक में भी रिलीज हो रही है, एनर्जी एरोबिक में भी रिलीज हो रही है, लेकिन किसमें ज्यादा हो रही है? एरोबिक रेस्पिरेशन के अंदर जो लिबरेशन ऑफ ए टी पी है वो छत्तीस ए टी पी मॉलिक्यूल प्रोड्यूस होते हैं। ये हम आपको प्रूफ भी करेंगे जब हम रेस्पिरेशन चैप्टर कर रहे होंगे। लेकिन एनारोबिक रेस्पिरेशन के अंदर एनर्जी बहुत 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 कम प्रोड्यूस होती है ना। और अगर मैं इसको किलो जूल की फॉर्म में बताऊं आपको, एरोबिक रेस्पिरेशन में two eight three zero twenty eight thirty kilo joule energy produce होती है, और एन, जो एनारोबिक रेस्पिरेशन में alcoholic respiration में है, इसमें एक सौ अठारह किलो जूल एनर्जी प्रोड्यूस होती है। यहाँ पे होती है दो हज़ार आठ सौ तीस और यहाँ पे सिर्फ एक हज़ार अठारह ही प्रोड्यूस होती है। क्लियर? ओके, और लैक्टिक एसिड के अंदर तो नेग्लिजिबल एनर्जी प्रोड्यूस होती है, तो इसका मतलब an amount of production of energy कहाँ ज्यादा होता है? एरोबिक रेस्पिरेशन के अंदर होता है। क्लियर? चलिए अब हम चलते हैं next, respiratory organs of different types of the animals on earth. अब अर्थ पे तो इतने सारे हैं, आपको कौन सा पढ़ना है? आपको सिर्फ और सिर्फ वो पढ़ने हैं जो आपके एनिमल किंगडम में आते हैं। तो इसमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स यहाँ लिखे हैं मैंने और एग्जाम्पल्स जो हैं वो यहाँ कुछ दिए हुए हैं। क्लियर?
तो इसमें पहला है जनरल बॉडी सरफेस, सिर्फ स्किन से ही exchange of gases कौन कर सकता है। तो इसमें जैसे कि स्पंज आते हैं, जो एनिमल किंगडम का फर्स्ट आप पढ़ेंगे, सिलेंट्रेट्स आते हैं इसमें कुछ एग्जाम्पल, और इसके अलावा फ्लैट वॉर्म्स आते हैं इसके अंदर एग्जाम्पल, ठीक है। फिर आता है मॉइस्ट क्यूटिकल, अपनी स्किन जो है क्यूटिकल सरफेस के थ्रू कौन exchange of gases कर सकता है। इसमें अर्थवॉर्म है, इसीलिए जो अर्थवॉर्म है वो डायरेक्ट सन के कांटेक्ट में नहीं आता, वो क्या होता है, it is negative phototropic movement show करता है। और सेम ऐसे ही फ्रॉग जो है वो फ्रॉग भी पानी में इसीलिए रहता है क्योंकि उसको मॉइस्ट स्किन की जरूरत होती है। नेक्स्ट आता है ट्रैकियल ट्यूब्स, और ट्रैकियल ट्यूब्स में ऑलमोस्ट सभी के सभी इंसेक्ट्स जो होते हैं वो सारे के सारे किस में आते हैं, ट्रैकियल ट्यूब के थ्रू वो रेस्पिरेशन करते हैं। एक एग्जाम्पल बताते हैं ऐसा कॉकरोच का। तो अगर मैं आपके सामने यहाँ पे कॉकरोच बनाऊं, like this is the back end of the cockroach, and cockroach की स्किन के साइड में यहाँ पे होते हैं स्पायरेकल्स। जब उसके हम ऊपर वाले स्क्लेराइट्स को, ये हार्ड जो इसकी पट्टी होती है उसको स्क्लेराइट्स बोलते हैं, जब इनको रिमूव करते हैं तो हम यहाँ पे उनके छेद देखते हैं साइड में, और उन छेद को बोला जाता है स्पायरेकल्स। और उस एक स्पायरेकल के अंदर कैसे ऑक्सीजन जाती है वो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा करके बताया है। अगर आपको ये कंसेप्ट यहाँ पे थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है तो इसको हम कॉकरोच वाले चैप्टर में भी एक्सप्लेनेशन से करेंगे, क्लियर। तो मैंने यहाँ पे एक ये स्पायरेकल दिखाया है जहां से गैस ऑक्सीजन अंदर जाती है, और इसमें होता क्या है कि ये वाली जो बाहर दिखा रखी है ये सिंपल क्या है, काइटिन है, क्योंकि आपको पता है इंसेक्ट्स की बॉडी सारी की सारी किससे बनी होती है, काइटिन से बनी होती है। और इसके अंदर ये वाला जो स्टेप है अंदर एक्सटेंड होकर के ट्रैकिया एंड ट्रैकियोल्स में बनाता है। ट्रैकिया यहाँ पे क्यों कहते हैं, क्योंकि इसके ऊपर सेम जैसे हमारी ट्रैकिया में कार्टिलेजिनस रिंग्स होते हैं वैसे ही यहाँ पे भी कार्टिलेजिनस रिंग्स होते हैं। हमारे अंदर ट्रैकियोल्स जो विदाउट कार्टिलेजिनस रिंग्स होती हैं वैसे ही इनकी होती हैं। तो ये वाली जो स्ट्रक्चर है ये क्या दिखा रखी है, लार्ज ट्रैकिया को दिखा रखा, और जो ऑक्सीजन है वो यहाँ से अंदर की तरफ जाती है। और यहाँ पे ये काइटिनस लाइनिंग दिखा रखी है, और ये बड़ी ट्रैकिया, बड़ी ट्रैकिया से this one is the large trachea, और ये आगे स्मॉलर ट्रैकिया में कन्वर्ट होगी। लेकिन मैंने ट्रैकियोल क्यों नहीं बोला, क्योंकि यहाँ पे भी सेम क्या होती हैं, कार्टिलेजिनस रिंग्स होती हैं, लेकिन जहां कार्टिलेजिनस रिंग्स खत्म हो जाती हैं वो बन जाते हैं ट्रैकियोल्स। तो ये जो छोटे छोटे हैं these are the tracheoles, और ये ट्रैकियोल्स आगे अटैच हैं किससे, मसल्स के पास से। ये आपको एक यहाँ के एक ट्रैकियल सेल दिखा रखी है, ट्रैकियल सेल मीन जहां पर easily exchange of the gases हो जाता है, ठीक है भाई। और यहाँ पे ये जो दिखा रखा है ये क्या है, इसका ट्रैकियल फ्लूइड होता है। और जब ये नॉर्मल, जब ये सांस नहीं लेता तो ये ट्रैकियल फ्लूइड इधर की तरफ आता है, और जब ये इंस्पायर करता है।